हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में बात करेंगे American express के रिक्रूटमेंट प्रोसेस के बारे में। तो जब ये फ्रेशर्स को हायर करती है ऑन कैंपस off campus काफ़ी काफ़ी सारे पोस्ट के लिए जब ये हायर करती है, तो मैं इस वीडियो में बेसिकली बात कर रहा हूँ इसके सॉफ्टवेयर इंजीनियर रोल के लिए, या तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर होगा या सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर होगा, ऐसा करके कुछ पोस्ट होगी जिस पे आपने अप्लाई किया होगा। तो उसका प्रोसेस क्या रहता है उसके बारे में मैं ज़रा डिस्कस करना चाहता हूँ, क्या डिफिकल्टी रहती है, कैसे इंटरव्यूज रहते हैं, तो ज़रा सब कुछ डिस्कस कर लेते हैं वन बाय वन। सबसे पहले इसमें होता है एक Online Test, राइट। अब जो Online Test है, मैं कहूँगा सबसे क्रूशियल पार्ट है American Express का। अब क्रूशियल पार्ट क्यों है ये? It is really a difficult online test, काफ़ी डिफिकल्ट Online Test है मेरे हिसाब से। मतलब अच्छा लेवल का Online Test होता है। तीन कोडिंग क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं जिसमें आपको लगभग 90 मिनट्स का टाइम मिलता है, मतलब 1.5 आवर आप कह सकते हो इसको, राइट। तो ये आपका कुछ टेस्ट होता है। अब इसमें डिफिकल्ट मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इसमें आते हैं तीन कोडिंग क्वेश्चन, 90 मिनट में करना ऊपर से इसमें एक क्वेश्चन लीट कोड हार्ड तो होता ही है जो आपने देखा भी नहीं होगा, ऐसा क्वेश्चन इसमें जरूर आता है, ठीक है। एक क्वेश्चन तो लीट कोड हार्ड लेवल का आपको आता है, दो question LeetCode medium level के आते हैं, ठीक है। तो अगर आपके दिमाग में, अ, अगर क्वेश्चन स्ट्राइक कर गया तो ठीक बात है, अगर नहीं स्ट्राइक गया तो टाटा बाय बाय, क्योंकि लगभग अगर आपको इसका टेस्ट निकालना है तो फिलहाल American Express में लगभग कभी कभार इंटरव्यू कॉल आ जाता है दो क्वेश्चन सॉल्व करने पर, वरना जनरली अगर 2.5 अगर आप करते हो तो लगभग आपका कंफर्म हो जाता है। 2.5 मतलब दो क्वेश्चंस के सारे टेस्ट केस पास और एक के अगर हाफ टेस्ट केस भी पास हो गए तो आपको कॉल आ सकता है, राइट। तो, अ, अगर, अ, जो हार्ड वाला क्वेश्चन होता है अगर आप उसको सॉल्व कर पाए हैं और उसके साथ अगर आपने एक कोडिंग क्वेश्चन और कोई मीडियम सॉल्व कर लिया है, तो एक ग्राफ वाला क्वेश्चन मेरे हिसाब से जनरली पूछा जाता है हार्ड में, तो वो अगर आप कर पाए हैं तो आपके चांसेस अच्छे खासे हो जाते हैं कि आपको इंटरव्यू कॉल आ जाएगा। क्वेश्चंस की डिफिकल्टी डिफिकल्ट है, क्वेश्चंस जो आते हैं डिफिकल्ट हैं, LeetCode medium hard level के आते हैं और ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो आपने कभी देखे नहीं होंगे, ठीक है। मतलब थोड़े अलग टाइप के आते हैं, घुमे हुए, स्टैंडर्ड एल्गोरिथम हो सकता है उसमें अप्लाई हो रही हो, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ डिफिकल्ट, जब मैं बोल रहा हूँ डिफिकल्ट तो मतलब डिफिकल्ट है, ठीक है। तो ये लगभग इसका लेवल होता है। तो इसके लिए आपको जो प्रिपरेशन है अच्छी खासी करनी पड़ेगी। आप क्या कर सकते हो, लीट कोड्स पे आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा अराउंड अगर आप 500 से 600 क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ लीट कोड पे तो काफ़ी सही है, क्योंकि, अ, इतना तो चाहिए। और बाकी अगर आप कोड फोर्सेस से प्रैक्टिस कर लोगे, अगर कोई कॉन्टेस्ट वगैरह देखे तो आपको काफ़ी मदद मिलने वाली है इस चीज़ में, राइट। तो ये आपको प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। मैं कह-, कहूँगा कि, अ, एक अच्छे लेवल पे data structure and algorithm prepare करके जाएं। ये जो हार्ड क्वेश्चन आता है जनरली दो ही टॉपिक से आता है, ये आता है या तो डीपी से और या फिर ग्राफ से, ठीक है।
और बाकी के जो दो क्वेश्चन है वो किसी भी टॉपिक से आ सकते हैं, सर्चिंग, सॉर्टिंग, एरेज, स्ट्रिंग किसी से भी आ सकते हैं, लेकिन जो हार्ड वाला क्वेश्चन है जनरली इन्हीं दो टॉपिक से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो नाइन्टी मिनट का लगभग ये टेस्ट होता है। तो इसको क्लियर करने के बाद अगर आप इसको क्लियर कर लेते हो तो आपका आएगा एक टेक्निकल इंटरव्यू, ठीक है। तो उसका डिस्कस करते हैं। I guess इतना तो मैंने आपको बता ही दिया कि फर्स्ट टेस्ट आपका कैसे होने वाला है, राइट। तो अब इसके बाद आएगा एक टेक्निकल इंटरव्यू। अब जो टेक्निकल इंटरव्यू है उसकी बात करते हैं, उसमें क्या होगा। तो चलो चलते हैं टेक्निकल इंटरव्यू की तरफ, राइट। तो चलो टेक्निकल इंटरव्यू देखते हैं। तो इसमें इसके बाद होगा आपका टेक वन में लिख दूंगा इसको, टेक वन, ठीक है। टेक्निकल इंटरव्यू वन में क्या होने वाला है, आपको लगभग आपका वन आवर का ये राउंड हो सकता है और वन आवर में आपसे क्या एक्सपेक्ट किया जाएगा, हो सकता है आपसे एक या दो क्वेश्चन डीएसए के पूछ लिए जाएं, ठीक है। और इन क्वेश्चंस का जो लेवल होगा वो लगभग इजी मीडियम होगा, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, स्टैंडर्ड क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं, ठीक है। इसके जो ये राउंड होते हैं ज़्यादा ट्रीज, लिंक लिस्ट, ऐसे टॉपिक्स, डीपी, इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इजी मीडियम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं पूछे जाते हैं। एक या दो आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इस एक आवर के राउंड में। साथ ही साथ में American express एक ऐसी कंपनी है जो कोर सी एस पे काफ़ी ज़्यादा फोकस करती है, तो आप एक्सपेक्ट करो कि आपको D B M S, C N, D B M S, O S, C N इसके क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। क्योंकि ये अगर आपको नहीं मिलते तो आप काफ़ी लकी हो, क्योंकि जनरली ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा फोकस करती है इन चीज़ों पे, आपको ऐसे भी क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। थोड़े से पजल्स टाइप के भी आपको देखने को मिल सकते हैं, चांसेस कम है लेकिन मिल सकते हैं देखने को, ठीक है। टेन परसेंट चांसेस हैं लगभग कि आपको मिल जाएंगे देखने के। और इसके अलावा आपसे प्रोजेक्ट का डिस्कशन हो सकता है, प्रोजेक्ट्स के बारे में आपसे एक डिस्कशन हो सकता है, तो ये भी आपको प्रिपेयर करके जाना पड़ेगा। और डेफिनेटली आपसे ऊप्स कॉन्सेप्ट्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ऊप्स आपको प्रिपेयर ढंग से करके जाने ही पड़ेंगे। अगर आपने रेज्यूम में कोई इंटर्नशिप वगैरह करी है तो वो आपको ढंग से प्रिपेयर करके जानी पड़ेगी। अब क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई प्रोजेक्ट कहाँ से प्रिपेयर करें। प्रोजेक्ट के लिए मैं कहूँगा कि मैंने एक वीडियो बनाई थी, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा उसका, how to how to prepare for projects, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं कि इसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। वहाँ से आपको एक एक क्वेश्चन दिया है, एक एक क्वेश्चन का आंसर दिया है सेपरेटली, तो वो डिस्कस मैंने किया था वो सब, तो आप जाके डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो this is all about tech one. Similarly he take to round होता है जिसमें भी यही चीज़ फॉलो करी जाएगी। ये दोनों का सिलेबस है, टेक वन या टेक टू, ठीक है। दोनों में इसी में से ओवरऑल चीज़ें पूछी जाती हैं जो मैंने इसमें लिख दिया है, ठीक है। इससे बाहर मुश्किल ही है कि कुछ आपसे पूछा जाए, कुछ सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, हो सकता है, लेकिन जनरली जो इंटरव्यू होगा वो इतने पे ही होगा। तो मेक श्योर इसके लिए आप ढंग से प्रिपेयर करके जाएं। अगर मैं डीएसए की बात करूं तो डीएसए के लिए एक प्लेलिस्ट बना रहा हूं मैं, बेस्ट DSA Resources, जिसका लिंक कमेंट के पिंड कमेंट में आ जाएगा आपको, तो वहां से जाके आप उस प्लेलिस्ट को भी एक्सेस कर सकते हैं, जिसमें हर टॉपिक को लेके मैंने बताया कि आप इस रिसोर्स को कहाँ से जाके पढ़ सकते हो, ठीक है।
चलो तो टेक टू हो गया, टेक, टेक वन हो गया, टेक टू हो गया, ये भी सिमिलर ही होता है लगभग वन आवर के आसपास का, और वो भी सिलेबस सेम रहता है। इसके बाद आपका एक HR Round आता है, एचआर या मैनेजरियल राउंड कह सकते हो आप, ठीक है। अब इसमें अ, क्या होता है, आपके Projects पर डिस्कशन हो सकता है, ठीक है, और आपसे एचआर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब एचआर क्वेश्चंस आप कैसे प्रिपेयर करोगे? HR question means behaviour question, तो इसको कैसे प्रिपेयर करोगे आप? इसके लिए एक पीडीएफ बनाई थी, डिस्क्रिप्शन में लिंक आ रही होगी, how to prepare for HR round या FAQ in HR round ऐसा कुछ करके, तो उस, उस यूट्यूब वीडियो को खोलना, उसमें एक पीडीएफ अटैच है, सारे क्वेश्चन आंसर मिल जाएँगे, तो एचआर हम वहाँ से प्रिपेयर कर लेंगे, ठीक है। और जनरली यही पूछा जाता है आपसे, आपके बारे में पूछा जा सकता है कि आप कौन हो, ठीक है, आप कौन हो, आपके बारे में, ठीक है, कि मतलब जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने बारे में बता सकते हो, आपने क्या किया, क्या प्रोजेक्ट बनाया, क्या कॉलेज में किया, कौन सी सोसाइटी, कौन सी इंटर्नशिप करी, जो भी किया, ये सब आपसे HR Round में पूछा जाएगा। That's final round. Overall difficulty की बात करूँ तो American Express का इंटरव्यू को मैं मीडियम टू डिफिकल्ट कहूँगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट इंटरव्यू उसका होता है, मीडियम डिफिकल्ट के बीच में जो इंटरव्यू होता है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। और काफ़ी सही कंपनी है, पे भी काफ़ी अच्छा करती है और पे के साथ भी एम्प्लॉय फ्रेंडली कल्चर है इस कंपनी में, तो मैं बहुत अच्छी कंपनी है, तो थोड़ा सा मेहनत करना ही पड़ेगा। तो ये इसका ऑल अबाउट recruitment process है। If you want any separate video on any round in describe, like अगर मतलब तो मैं फर्स्ट राउंड चाहिए कि भाई Online Test का थोड़ा डिस्क्रिप्शन बताओ कि क्वेश्चंस अटैच करके दो कैसे कैसे, तो मैं सेपरेट वीडियो बना के दूँगा, आप केवल कमेंट में बता देना या किसी इंटरव्यू राउंड के बारे में पूछना। Okay, so that's all about this video. Thank you for watching. You can put your doubts in the comment section. Thank you.